हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके सामने जो वीडियो लेकर आती हूँ, लेकर आई हूँ वो है favism के ऊपर। ये जनरली जो इसके पहले हम लोगों ने वीडियो जो कवर किया था जिसमें हम लोगों ने टॉक्सिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ pulses की बात की थी, उसी के आगे का कंटिन्यूएशन है। वहाँ पर हमने बात की थी ट्रिप्सिन इनहिबिटर की और लेथाइरोजेंस की बात की थी। अब जो बचे हुए टॉक्सिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स थे pulses के, उनकी बात हम वहाँ यहाँ पे इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले हम जिसकी बात करेंगे वो होता है favism। देखिए, favism एक तरीके की डिजीज़ होती है जिसके बेसिक सिम्टम्स जो लक्षण दिखाई देते हैं वो हीमोलिटिक एनीमिया के दिखाई पड़ते हैं। तो जिस भी इंसान को इस तरीके की प्रॉब्लम होती है उसमें ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजनेज जो होता है, इसकी ये एक तरीके का एंजाइम है, इसकी कमी हो जाती है। और जनरली जो लोग फाबा बीन या ब्रॉड बीन खाते हैं, यानी जो सेम वगैरह खाते हैं बिना प्रोसेसिंग के, उनमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। देखिए, जो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज है, इस एंजाइम का काम होता है कि ये प्रोटेक्ट करता है ब्लड सेल डैमेज को और प्रीमेच्योर डिस्ट्रक्शन को, आरबीसी के प्रीमेच्योर डिस्ट्रक्शन को। इसके साथ ही साथ इसका जो इम्पोर्टेंट काम है वो पेंटोज फॉस्फेट पाथवे में देखने को मिलता है। ये क्या करता है कि ये एक बेसिकली पेंटोज फॉस्फेट पाथवे की जो सीरीज़ होती है उसमें जो केमिकल रिएक्शंस होते हैं उसमें ये कन्वर्ट करता है ग्लूकोज को किसमें, दूसरे ग्लूकोज में, बेसिकली किसमें, राइबोज फाइव फॉस्फेट में। तो अगर ग्लूटाथी glucose six glucose six phosphate dehydrogenase enzyme ही नहीं होगा तो होगा क्या, बेसिकली ये जिनेज होगा। यहाँ पर आप करेक्ट करेंगे, जिनेट नहीं होगा, ये gluta hydroxy sorry glucose six phosphate dehydrogenase S होगा यहाँ पे। तो जो लोग कंज्यूम करेंगे फाबा बीन्स या ब्रॉड बीन, तो होगा क्या, उनमें देखा जाएगा कि इस डेफिशिएंसी हो जाएगी ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजनेज की और फर्दर प्रोसेस नहीं हो पाएगी, जिस वजह से जिस वजह से एनीमिया के लक्षण देखे जाते हैं। फिर देखिए, दूसरी बात जो हम कर रहे हैं कि ससेप्टिव इंडिविजुअल जो होता है उसमें ग्लूटाथियोन का लेवल भी एरिथ्रोसाइट में कम होने लगता है। अब ग्लूटाथियोन देखिए, ये भी एक तरीके का एंजाइम है जो कि क्या रोल प्ले करता है, बेसिकली ये आ, क्या करेगा, ये हीमोग्लोबिन को प्रोटेक्ट करेगा, रेड रेड सेल एंजाइम या रेड ब्लड सेल को प्रोटेक्ट करता है। और क्या करता है, बायोलॉजिकल सेल की जो मेम्ब्रेन होती है उनको ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के अगेंस्ट भी क्या करता है, ये प्रोटेक्ट करता है। लेकिन अगर ये एंजाइम ही नहीं होगा ग्लूटाथियोन, तो फिर क्या होगा, हम देखेंगे कि जो आरबीसी सेल है, जो हीमोग्लोबिन है, इन सब का डिस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाएगा, जिस वजह से एनीमिया होने के चांसेस जो हैं वो हो जाते हैं। देखिए, और जो इम्पोर्टेंट बात है यहाँ पे कि यहाँ पे तीन कंपाउंड ऐसे पाए जाते हैं फाबा बीन्स में या ब्रॉड बीन में जो कि favism के लिए ज़िम्मेदार होते हैं। तो जिसमें से दो क्या होता है, ग्लाइकोसाइड होते हैं जो कि विसिन और कोविसिन होते हैं, विसिन और कोविसिन, और एक जो होता है वो अमाइनो एसिड होता है जिसको कि हम डाई हाइड्रोक्सी फिनाइल एलानिन या डोपा के नाम से जानते हैं।
ठीक है, फिर देखिए ये प्रेजेंट होते हैं कहाँ पर, कॉटिलिडॉन में केवल, और बीन्स की कॉटिलिडॉन में, और ये हल पर नहीं होते हैं। तो कॉटिलिडॉन का अगर आपको स्ट्रक्चर याद हो, जब हमने स्ट्रक्चर ऑफ पल्सेस की बात की थी तो वहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं। फिर देखिए जर्मिनेशन और बॉइलिंग अगर हम करा दें बीन्स की, जो, अ, बेसिकली फाबा बीन्स या ब्रॉड बीन की, तो ये टॉक्सिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या होंगे, रिड्यूस हो सकते हैं। ठीक है, तो कई बार देखिए, अ, ऐसा होता है ना कि जैसे, अ, बीन्स वगैरह जब हम लोग कंज्यूम करते हैं तो क-, हम लोग, अ, कई बार उसको रॉ फॉर्म में भी, अ, कर लेते हैं, जैसे कि जब हम सॉटे करते हैं वेजिटेबल्स, हालाँकि करना नहीं चाहिए, बहुत ही हार्मफुल हो सकता है। तो हमें प्रॉपर जर्मिनेशन या सोकिंग के बाद ही बीन को, बेसिकली ब्रॉड बीन या फाबा बीन को कंज्यूम करना है। नेक्स्ट देखिए हम जो बात कर रहे हैं वो है haemagglutinin की। तो देखिए ये भी नेचर में क्या होते हैं, haemagglutinin भी नेचर में क्या है, प्रोटीन है। तो, अ, और देखिए क्या है, इसको हम क्या बोलते हैं, फाइटोग्लूटेनिन और लेक्टिन जो है उस नाम से भी जानते हैं। फिर देखिए ये लेग्यूमिनस प्लांट में पाए जाते हैं, ऑब्वियस सी बात है पल्सेस एंड लेग्यूम्स की बात कर रहे हैं तो लेग्यूमिनस सीड में ही पाए जाएँगे। haemagglutinin जो होता है वो रिड्यूस कर देता है food intake, result in poor growth, poor growth, food intake को रिड्यूस कर देता है जिससे पुअर ग्रोथ हो जाती है। फिर देखिए लैक्टिन जो होता है वो इंटरैक्ट कर लेता है with dipeptidase, disaccharides and other enzymes के साथ जो कि इन्वॉल्व होते हैं in nutrient digestion and uptake. Haemagglutinin जो होता है वो isolated from soybean, field bean, white bean, double bean और हॉर्स ग्राम में जनरली देखा जाता है। फिर देखिए haemagglutinin जो होते हैं हीट लायबल होते हैं, अगर आप हीट ट्रीटमेंट दे देंगे तो इनके अमाउंट को हम, अ, काफ़ी हद तक हटा सकते हैं। haemagglutinin जो होते हैं वो कंबाइन कर लेते हैं किसके साथ, सेल, अ, लाइनिंग जो होती है, इंटेस्टाइनल वॉल की जो सेल लाइनिंग होती है उसके साथ ये कंबाइन कर जाते हैं और इससे क्या होता है कि अमाइनो एसिड के एब्जॉर्प्शन को रोक देते हैं, हमारी बॉडी में अमाइनो एसिड का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है। फिर देखिए लैक्टिन्स जो होते हैं वो प्रोटेक्ट करते हैं प्लांट को from, uh, fungal attack and insect infestation. और क्या काम इनका होता है haemagglutinin का, जब ये प्लांट में के केस में होते हैं फिर तो ठीक है, क्योंकि ये वहाँ पे प्लांट को फंगल अटैक से और इंसेक्ट, अ, इन, अ, इन्फेस्टेशन से बचाते हैं, लेकिन जब ये हमारी बॉडी में आ जाते हैं तो ये एज अ टॉक्सिक की तरह रोल प्ले करने लगते हैं, बट ये हीट लायबल होते हैं। अगर हमने हीट ट्रीटमेंट दे दिया है तो इनका अमाउंट जो है रिड्यूस हो जाता है और सेफली बीन को हम या सेफली हम, अ, कंज्यूम कर सकते हैं। जो भी यहाँ पे, अ, आपको जैसे सोयाबीन है, फील्ड बीन है, वाइट बीन है, डबल बीन है एंड हॉर्स ग्राम है।
नेक्स्ट देखिए जो हम बात कर रहे हैं वो है साइनोजेनिक ग्लाइकोसाइड की। साइनोजेनिक ग्लाइकोसाइड यील्ड होते हैं जब हम इनकी हाइड्रोलिसिस कराते हैं साइनोजेनिक ग्लाइकोसाइड की, तो ये क्या करते हैं, ये टूटते हैं किसमें, हाइड्रोसाइनिक एसिड में। अब देखिए this causes cyan, cyanide poisoning by interfering with tissue respiration. और क्या होता है, ये जो हाइड्रोसाइनाइड, हाइड्रोसाइनिक एसिड होता है ये जनरली साइनाइड पॉइजनिंग भी कॉज करता है। ठीक है, अब देखिए on hydrolysis of the glycoside of the enzyme beta glycosidase hydrogen cyanide is liberated. अब हाइड्रोलिसिस कराते हैं ग्लाइकोसाइड, बेसिकली इसका साइनोजेनिक ग्लाइकोसाइड का, तो क्या होता है, the enzyme beta, beta glycosidase hydrogen cyanide is liberated. तो ये सेम वही बात है कि जो हम ये हमने देखा था हाइड्रोसाइनिक एसिड जैसे हीट हाइड्रोलिसिस कराने के बाद लिबरेट होता है, सेम वही बात कर रहे हैं। साइनाइड कंटेंट जो होता है उसका रेंज कितना, ten to twenty milligram per hundred gram of pulses is considerable safe, है ना। अगर हम 10 से 20 मिलीग्राम पर 100 ग्राम में कंज्यूम कर रहे हैं तब तो हमारी बॉडी के लिए सेफ है, लेकिन अगर इससे ज़्यादा हो गया तो फिर वो as a toxic role play करने लगता है। जनरली देखिए green pod cells of rajma contain traces of cyanogenic glycosides. जो ग्रीन सेल पॉट सेल होती हैं उनमें देखा जाता है राजमा की ग्रीन पॉट सेल में। और many legumes except lima bean contain cyanides with the limit. बहुत सी लेग्यूम्स ऐसे होती हैं जिनमें जो ये साइनोजेनिक जो ग्लाइकोसाइड है वो पाया जाता है, लेकिन लिमिट में पाया जाता है, और उसके बाद अगर भी अगर आप इसकी प्रोसेसिंग करें तो थोड़ा बहुत रिड्यूस किया जा सकता है, बट जो अमाउंट है वो कम है, जो हमारी बॉडी बियरेबल है तो फिर तो ठीक है, लेकिन अगर ज़्यादा पाया जा रहा है तो फिर प्रॉब्लम है। नेक्स्ट देखिए हम जो बात कर रहे हैं वो है सैपोनिन की। सैपोनिन बेसिकली आप समझ सकते हैं कि produced foam when shaken with water. Generally आप देखते होंगे कि जब हम कुछ ऐसी पल्सेस और लेग्यूम्स, बहुत सी आप देखेंगे राजमा वगैरह में भी ऐसा होता है कि जब हम इनको शेक करते हैं पानी के साथ तो फोम या फिर लेदर यानी झाग उठता है, है ना। तो ये झाग जो होता है वो किसकी वजह से होता है, सैपोनिन की वजह से होते हैं। बेसिकली ये नेचर में क्या है, ग्लाइकोसाइड्स होते हैं जो कि हाई मॉलिक्यूलर वेट के होते हैं। ग्लाइकोसाइड्स जो होता है वो अल्कलॉइड की ही एक कैटेगरी है। They are present of soybean, they are present in soybean. Saponin cause nausea and vomiting. Generally saponin किस में देखा जाता है, सोयाबीन में देखा जाता है। और ये क्या करता है, नोजिया और वॉमिटिंग। अगर ये इसका अमाउंट बॉडी में ज़्यादा हो गया है तो चक्कर आना, उल्टी आना, ये सारी चीज़ें होती हैं। These toxins can be eliminated by soaking prior to cooking. अगर आप कुक करने से पहले बीन्स को सोक कर दीजिए तो क्या होगा, ये जो सैपोनिन है वो रिड्यूस या एक तरीके से हम कहते हैं एलिमिनेट हो जाता है, यानी हटाया जाता है।
नेक्स्ट देखिए हम बात करते हैं ग्वाइट्रोजेंस की। ग्वाइट्रोजेंस जो होता है ये सब्सटेंस होते हैं जो कि इंटरफेयर करते हैं with iodine uptake by thyroid gland, है ना। हम सभी को पता है कि जो आयोडीन है वो हमारी बॉडी में थायराइड ग्लैंड जो होता है वो आयोडीन को लेके आगे फर्दर हमारे बीएमआर रेट को जो है वो मेंटेन करता है। फिर देखिए तो ये सब्सटेंस जो ग्वाइट्रोजेंस जो होते हैं ये क्या करते हैं, आयोडीन के अपटेक को क्या कर देंगे, इंटरफेयर कर देंगे, यानी थायराइड ग्लैंड जो है वो आयोडीन को यूटिलाइज नहीं कर पाएगा। इसमें देखिए थायोसाइनेट है, आइसोथायोसाइनेट्स है and their derivatives derivatives are present in soybean, groundnuts and lentils. तो जनरली कौन से कंपाउंड की अगर बात करें तो थायोसाइनेट, आइसोथायोसाइनेट और इनके डेरिवेटिव्स जो होते हैं ये क्या करते हैं कि सोयाबीन में, ग्राउंड नट में और लेंटिल्स में प्रेजेंट होते हैं जो कि आयोडीन के अपटेक को इंटरफेयर करते हैं। अब देखिए excessive intake of these foods in the face of marginal intake of iodine from food and water में लीड्स टू प्रेसिपिटेशन ऑफ गोइटर। अब अगर इनको अगर आप ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं तो क्योंकि क्या होगा कि यहाँ पे ये सारे जो कंपाउंड हैं ये पाए जा रहे हैं, तो ये करेंगे क्या, ये ग्वाइटर की कंडीशन जो होता है उसको कॉज करते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट हम देखिए जो बात कर रहे हैं वो है टैनिन की। तो टैनिन जो होता है ये कंडेंस्ड पॉलीफिनोलिक कंपाउंड होते हैं, पॉलीफिनोलिक का कंडेंस सोर्स होता है टैनिन। दे आर प्रेजेंट होते हैं high amount in seed coat of the most legumes, generally legumes के सीड कोट पे प्रेजेंट होते हैं। टैनिन जो होते हैं वो बाइंड कर देते हैं विद आयरन को irreversible and then interfere with iron absorption. Generally ये आयरन को बाइंड कर लेते हैं और आयरन को बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होने देते हैं। टैनिन जो होता है वो इंटरफेयर करता है digestive action of trypsin and alpha amylase, rendering the dietary protein and carbohydrate indigestion. फिर देखिए टैनिन जो होता है ये बाउंड बेसिकली बाइंड करता है प्रोटीन को and reduce the availability and they are also affect the B beta basically B vitamin absorption. ये और क्या करेगा, टैनिन के साथ एक प्रॉब्लम ये है कि आयरन को इसने बाइंड किया, टैनिन जो है ये क्या कर रहा है कि इसने पहली चीज़ तो आयरन को बाइंड कर लिया, दूसरा इंटरफेयर कर लिया digestive actions of the trypsin and alpha amylase rendering, है ना, ट्रिप्सिन की एक्टिविटी को भी इंटरफेयर कर दिया और क्या किया इसने, alpha amylase rendering the dietary protein and carbohydrate indigestible, है ना, और अल्फा अमाइलेज की भी एक्टिविटी को इंटरफेयर करेगा जिससे क्या होगा, डाइटरी प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट जो हो गए वो इनडाइजेस्टेबल हो जाएँगे। इसके अलावा टैनिन जो होता है वो बाइंड कर लेता है प्रोटीन को और रिड्यूस कर देता है availability, they are affect B vitamin absorption, है ना, और क्या करेगा साथ ही साथ बी विटामिन के एब्जॉर्प्शन को भी इफेक्ट करता है। अब देखिए अगर हम सीड कोट को रिमूव कर दें, जनरली कहाँ पे पाया जाता है, सीड कोट पे ही पाया जाता है, तो अगर हम सीड कोट को, लेग्यूम्स के सीड कोट को रिमूव कर दें तो इसको भी रिमूव यानी टैनिन का कंटेंट भी कम किया जा सकता है।
नेक्स्ट देखिए कह रहे हैं कि रिमूवल ऑफ हस्क, अगर हस्क हमने हटा दिया तो lower content tannin content and thus improve the appearance, texture, cooking quality, palatability, digestibility of the grain and bioavailability of the nutrients, है ना। अगर हम हस्क हटा दें तो ये सारी चीज़ें देखना है कि अपीयरेंस भी अच्छा हो जाएगा, टेक्सचर भी अच्छा हो जाएगा, कुकिंग क्वालिटी हो जाएगी, पैलेटेबिलिटी भी बढ़ जाती है, क्योंकि टैनिन जो होता है वो थोड़ा सा करचपन लेकर आता है, डाइजेस्टिबिलिटी हट जाती है, तो सॉरी डाइजेस्टिबिलिटी बढ़ जाती है ग्रेन की और बायोअवेलेबिलिटी न्यूट्रिएंट्स की बढ़ जाती है। जनरली जो वाइट कोट की जो बीन्स होती हैं उनमें नेग्लिजिबल अमाउंट में टैनिन होता है, लेकिन जो डार्क कोट की होती हैं, जो रेड वैरायटीज़ की होती हैं, उनमें टैनिन कंटेंट ज़्यादा देखा जाता है। जैसे कि रेड किडनी बीन है, ब्लैक ग्राम है and soybean have the higher amount of polyphenolic compounds. तो इस वजह से इस तरीके से हमने क्या देखा कि हमने जो बाकी बचे हुए जो टॉक्सिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स है पल्सेस को उन उनको कवर कर लिया है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इससे बहुत से ट्रिप्सिन इनहिबिटर तो बहुत ही कॉमन है और लेथायरोजेंस तो बहुत ही कॉमन है, मतलब ये सारे टॉक्सिक कॉन्स्टिट्यूएंट्स या एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर से बार बार क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको कैसा लगा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.